हीरा सिंह जी, आप पुष्पराजगढ़ विधानसभा के सबसे युवा सक्रिय नेता हैं। क्षेत्र में आप किस कार्यशैली पे काम कर रहे हैं? आने वाले समय में विधानसभा चुनाव में आप टिकट के दावेदारी कर रहे हैं क्या?
अब टिकट मिलना न मिलना ये तो केंद्र नेतृत्व का विषय है और प्रदेश नेतृत्व का विषय है। लेकिन क्या है, आदमी इस फील्ड में लगा है तो हर आदमी का अपेक्षा होता है कि जब राजनीतिक क्षेत्र में काम कर रहे हैं तो उसमें राजनीति में के जो अन्य मापदंड हैं, विधानसभा, लोकसभा या अन्य इलेक्शन जो भी हो, चाहे अपने त्रिस्तरीय पंचायत राज की व्यवस्था की बात करें, तो हर कोई की मंशा होता है कि कोई ना कोई बड़े चुनाव लड़ने का मौका मिले जिसके माध्यम से क्षेत्र और समाज के बीच में और अच्छे से काम किया जा सके। इस दिशा में रहता है प्रयास। और अब इस फील्ड में लगभग अपन लोग को 2010 से इस फील्ड में अपन काम कर रहे हैं। जिस तरह से लोगों का स्नेह प्यार मिला और 2010 में हमें सबसे पहले जिला पंचायत चुनाव लड़ने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और उसके साथ ही लोगों का अच्छा स्नेह रहा कि हमको पूरे मध्य प्रदेश में सबसे कम उम्र में जिला पंचायत जैसे बड़े चुनाव जिताने में लोगों की अहम भूमिका रहा।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। अच्छा।
और उसके बाद से जिस तरह से हम लोगों को ये लोगों के बीच में बने रहे, सब लोगों के स्नेह प्यार बना रहा और क्षेत्र में काम करते रहे, उसका प्रतिफल ये हुआ कि आने वाले फिर जब जनपद के चुनाव रहा तो जैसे हमारा जो ये क्षेत्र है, जहाँ मेरा घर है, जो मेरा निज क्षेत्र है, वो महिला सीट क्लियर रिजर्व हो गया रहा। तो अब जाहिर सी बात था कि अब चुनाव लड़ना तो था और राजनीति में के क्षेत्र में काम कर रहा था, हर आदमी का अपेक्षा होता है कि कहीं ना कहीं राजनीति से जुड़े रहें, प्रतिनिधि प्रतिनिधित्व तो करते रहें, जिससे क्षेत्र की भला भी हो सके।
हम्म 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 हम्म
तो फिर हमें जैसे फिर जनपद के चुनाव लड़ने के लिए क्षेत्र बदलना पड़ा और क्षेत्र बदल के लड़ना पड़ा और उसके साथ लड़े भी, फिर लोगों को वहाँ भी स्नेह अच्छा मिला और जनपद का सदस्य का चुनाव जीते और जनपद अध्यक्ष बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ।
हम्म हम्म हम्म।
तो कहीं ना कहीं हम तो लगे हैं कि हमारे क्षेत्र का विकास हो, पुष्पराजगढ़ का विकास हो, उस दिशा में राजनीति में कहीं ना कहीं किसी न किसी माध्यम से जुड़े रहें, ऐसा प्रयास रहता है। और रही बात टिकट का, तो आदमी अब हर किसी का दायित्व तो बनता है, फर्ज बनता है और हर लोगों की मंशा भी रहता है कि हमें मौका मिले। तो उस तरह से अपन लोग की भी है कि अगर पार्टी को अगर लगता है कि हम उस लायक हैं और ये बन सकते, अगर पार्टी को अपन पे भरोसा है तो करेंगे तो हमारे लिए भी अच्छा ही है। और अब बाकी तो जैसा दिशा निर्देश प्रदेश नेतृत्व और केंद्र का रहेगा ही।
हीरा सिंह जी, जो क्षेत्र में जनचर्चा है कि आप सबसे युवा नेता हैं और सक्रिय रूप से क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं, तो लोगों की मंशा भी होगी कि युवा नेता को इस बार टिकट दिया जाए, ऐसे क्या मान के चलें हम?
जी। जी। माननीय आप लोग फील्ड में रहते हैं तो उस चीज़ को आप ज़्यादा अच्छे से आकलन कर सकते हैं। अब क्या है ना, खुद को खुद के बारे में उतनी अच्छा से पता नहीं चल पाता है। ये तो जब आप लोग फील्ड में रहते हैं, जो जन चर्चा का विषय होगा, तो मेरा मानना है कि आप मेरे से ज़्यादा उन लोगों से बेहतर क्षेत्र के लोगों से पूछें और वो उस हिसाब से बता पाएँ, तो मेरे को लगता है कि वो कहीं ना कहीं सार्थकता उस पर समझ में आएगा। अब हम अपने बारे में कि अपन ये कर पाए वो तो थोड़ा सा है भी नहीं ठीक, और अपन अपने बारे में आकलन भी नहीं कर सकते, हमारा यहाँ आकलन तो दूसरे व्यक्ति ही कर सकते हैं।
नहीं तो जैसा आप ये मान के चल रहे हैं कि हम टिकट की दावेदारी करेंगे तो इसका जनाधार तो होगा। आप ये मान के चल रहे हो कि जनता हमें पसंद करती है, तभी तो आप दावेदारी कर रहे हैं, क्योंकि और भी बीजेपी के कई दावेदार हैं जो अपने दावा पेश कर रहे हैं।
जैसे अब हम बोले ना भाई साहब कि हर किसी को अपने, अब जाहिर सी बात है राजनीतिक पार्टी से जुड़े व्यक्ति हैं, जिस संगठन में हम काम कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि अगर लगता है कि वो सीट अपने लिए ज़रूरी है या कि फिर अपने मतलब अपने लायक है और अपन वो कर सकते तो करना चाहिए। उसमें मैं अपनी बात नहीं कर रहा, अगर जो भी और दावेदार हैं उनसे भी, उनको भी दिलेरी के साथ काम करना चाहिए, क्योंकि जिस संगठन में आप काम कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि संगठन किसी न किसी कार्यकर्ता को ही चुनाव लड़ाएगा और हर कार्यकर्ता का फर्ज बनता है कि वो दावेदारी करे। अब वो तो केंद्र नेतृत्व का के ऊपर डिपेंड करता है, अपने प्रदेश नेतृत्व पे डिपेंड करता है कि वो किस कार्यकर्ता पे अपना भरोसा जताता है और किस कार्यकर्ता को अपना प्रत्याशी बनाता है।
हीरा सिंह जी, जैसा कि अभी विगत दो पंचवर्षीय से कांग्रेस के विधायक यहाँ कार्य कर रहे हैं, मतलब फुंदेलाल जी, और इस बार भी शायद टिकट कांग्रेस पार्टी उनको देगी।
जी, जी।
ऐसे में क्या हम आपको लगता है कि क्षेत्र में बदलाव होगा या बीजेपी पार्टी यहाँ से अपना कैंडिडेट में विजय प्राप्त करेगी?
इस बार भाई साहब जाहिर सी बात है कि इसमें कोई डाउट नहीं है कि हमारे प्रदेश सरकार ने काम नहीं किया है। प्रदेश सरकार ने तो जी भर के काम किया हमारे क्षेत्र और समाज के लिए। जिस तरह से अगर आपको भी पता होगा जो हमारा पुष्पराजगढ़ है, पुष्पराजगढ़ लगभग यह विधानसभा हमारे 200 किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है और 200 किलोमीटर क्षेत्र और पूरा पहाड़ी जंगलों से घिरा हुआ क्षेत्र और मैक्सिमम 60% जनजाति समुदाय, 60 से 70% की जनजाति समुदाय के पॉपुलेशन वाला क्षेत्र है। और जिस तरह से आज हमारे पूरे क्षेत्र में विकास की अगर मैं बात करूं तो आपको खुद पता होगा कि ये जो अपने यहाँ किरगी जल प्रदाय योजना है, जिसके माध्यम से लगभग 32 ग्राम पंचायत में से बावन गांव जुड़े हुए हैं, ये हो गया।
हम्म
उसी तरह से हमारा आप अपना दमेहड़ी जल प्रदाय योजना से लगभग पुष्पराजगढ़ के पचासी गांव जुड़े हुए हैं, जहां मतलब नर्मदा माँ का जल घर घर तक पहुंच पा रहा है। और ये सब भारतीय जनता पार्टी के सर, सरकार पे के दौरान हुआ है। और जिस तरह से आप लीला दमेहड़ी और आपके नोनघटी तक की रोड की बात करें, लोगों ने कभी कल्पना नहीं किया रहोगे कि पुष्पराजगढ़ जैसे दूरस्थ क्षेत्र में इतनी शानदार सीसी रोड देखने को मिलेगा। उसी तरह हम अगर बेनीबारी रोड की बात कर लें, उसी तरह हम अपना राजन ग्राम करौंदी अमगावा रोड की बात कर लें, अमगावा रोड की बात कर लें, चाहे उस तरफ से अपन जैसे अन्य रोड हैं, जैसे अपना पूरे पुष्पराजगढ़ में आप पीएमजीएसवाई की रोड देखे होंगे, आपका जाना उधर सरई सरई तरफ हुआ होगा, सरई तरफ से जैसे एक अपना नेशनल हाईवे निकला है सरई दमेहड़ी तरफ से, फिर उधर आपका कुमनी कोडार तरफ, तो छोटे छोटे जो मोहल्ले मजरे बसे हैं उन जगह तक प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी के द्वारा काम कराया गया है और इतने विकास के काम हुए हैं तो इस बार ज़रूर ऐसा लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को पुष्पराजगढ़ में भारी मतों से विजय प्राप्त होगा, क्योंकि कांग्रेस के विधायक जरूर बने लेकिन उनने कोई ऐसी कोई उपलब्धि नहीं है कि उनने कुछ किया हो। तो हम तो यही मान के चलते हैं कि भारतीय जनता पार्टी का जो भी प्रत्याशी होगा उसको पुष्पराजगढ़ क्षेत्र की जनता अपना पूरा पूरा स्नेह और प्यार देंगे, ऐसा हम उम्मीद करके चलते हैं।
हम्म हम्म। यानी कि हम ये इस बार मान के चलें कि यहाँ पुष्पराजगढ़ क्षेत्र की जनता बदलाव के मूड में है।
हाँ, ये तो लग भी रहे, आप सर्वे कर रहे हैं तो आपको भी काफ़ी कुछ चीज़ें पता भी चला होगा, देखे भी होंगे, क्षेत्र में गए होंगे, तो ये बदलाव का तो दिख ही रहा है। जिस तरह से अभी हमारे भारतीय जनता पार्टी के द्वारा लाडली बहना योजना, लाडली बहना योजना मतलब हमारे पूरे क्षेत्र और समाज के लिए संजीवनी है। मतलब जिस तरह से महिलाओं को प्रमोट करने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया कि जिस तरह से हमारे क्षेत्र के काफ़ी ऐसे गरीब परिवार हैं जो कई बार तो हमारे कई क्षेत्रों में पैसों की कमी से लोग बाग इलाज कराने में, आने जाने में इस तरह में असमर्थ रहते थे, कई तरह से दिक्कतों का सामना करना पड़ता। तो एक जो एक हज़ार रुपये जो मासिक माननीय शिवराज सिंह चौहान जी द्वारा जो पूरे क्षेत्र के महिलाओं को देने का काम कर रहे हैं, बहनों को, तो इसका भी एक बहुत बड़ा असर देखने को मिलेगा। और हमारे पूरे क्षेत्र में आप गए होंगे तो समूह के माध्यम से, समूह के माध्यम से जो समूह से जुड़ी बहनें हैं उनको सब्सिडी में दे के पैसे का कम से कम करोड़ों रुपए का, मतलब जिससे वो आत्मनिर्भर हो जाएं, छोटे-छोटे खुद के उद्योग धंधे स्थापित करें, इस तरह से महिलाओं के लिए काम किए हैं। तो इससे तो लग ही रहा है कि इस बार महिलाओं का जो वोट है, मेरे को लगता है कि भाजपा छाड़ कहीं जाना नहीं चाहिए। और क्षेत्र में अपन लोग भी घूमते तो लग भी रहा है कि पूरा समर्थन माननीय हमारे केंद्र नेतृत्व को, प्रदेश नेतृत्व को और भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा।
जैसा कि अभी सुनने में आया है कि कांग्रेस पार्टी भी इसी तर्ज पे, लाडली बहना योजना के तर्ज पे वो पंद्रह सौ रुपये देने का वादा, फ्री बिजली देने का वादा कर रही है, तो इसका क्या जनता पे असर पड़ेगा क्या?
जैसे क्या है, कांग्रेस की सरकार पहले भी कई वादा खिलाफी करके लोगों को मूर्ख बनाने का काम किया है। जो आप भी देखे होंगे पिछले चुनाव के दौरान कर्ज माफ़ी एक बड़ा विषय था, कांग्रेस के सरकार ने कहा कि हम दो लाख तक के कर्जा माफ़ कर देंगे। उस भरोसे में लोगों ने आके कर्जा माफ़ी के चक्कर में कांग्रेस के सरकार को सपोर्ट भी किए और कांग्रेस की सरकार बन भी गया। लेकिन जैसे जैसे देखते गए तो ना कर्जा माफ़ी हुआ, ना जो अपना वो शिक्षित बेरोजगार के लिए वो जो चार हज़ार देने के बाद किए, ना वो वादा पूरा किए। और जिसके वजह से आज भी हमारे क्षेत्र के किसान लोग, काफ़ी लोग के ये उम्मीद से कि सरकार शायद उनका कर्जा माफ़ करेगा तो अपना किस्त भी नहीं पटाए, जिसके वजह से काफ़ी किसान लोग डिफ़ॉल्टर घोषित हो गए और ब्याज की राशि उनके ऊपर काफ़ी चढ़ गया।
हम्म।
तो इस तरह से कांग्रेस ने धोखा खिलाफी जो किया तो आम पब्लिक भी जानता है कि कांग्रेस कुछ नहीं, ये तो मूर्ख बनाने का काम कर रहा है और वो ऐसा हथकंडा अपना रहा है कि किस तरह से मैं सत्ता में आ जाऊँ तो कुछ भी अनाप शनाप बोल के अपना मतलब सत्ता में आना चाहते।
हाँ हाँ।
बाकी लोगों को पता है कि ये कुछ करेगा धरेगा नहीं, तो उनके ज़्यादा ये गुमराह करने या कि अन्य चीज़ तरह से जो गुमराह कर रहे हैं इसका कोई असर पड़ेगा नहीं।
अच्छा ये बताइए राष्ट्रीय स्तर और प्रदेश स्तर के मुद्दों का यहाँ अपने पुष्पराजगढ़ विधानसभा में असर पड़ता है क्या?
हाँ, क्यों नहीं, केंद्र के मुद्दों का भी काफ़ी असर पड़ता है। जैसे माननीय मोदी जी द्वारा आज केंद्र की जितने प्रकार की योजनाएं अगर हम क्रियान्वयन की बात करें, जैसे एक सबसे बड़ा योजना आयुष्मान कार्ड। आयुष्मान कार्ड तो हमारे क्षेत्र के हर गरीब के लिए इतना ज़्यादा ज़रूरी है कि शायद आपको भी यहाँ काफ़ी दिन से निवासरत हैं, क्षेत्र में घूमे भी हैं। कई बार ये जो हमारा जनजातीय क्षेत्र है, यहाँ के लोग इलाज के अभाव में और पैसे के अभाव में ख़ास तौर पे बड़ी बीमारियों की इलाज नहीं करा पाते थे और कई लोगों के इसमें जान भी जाता था। आज आयुष्मान कार्ड मेरे को लगता है हर घर में, हर परिवार के हर व्यक्ति का बना है हमारे पुष्पराजगढ़ में।
हम्म हम्म।
तो पाँच लाख तक के जो इलाज की सुविधा जो केंद्र सरकार ने दिया है, उसका कहीं ना कहीं असर तो है और ज़रूरी भी है। और लोग इन मुद्दों को मानते भी हैं कि शायद आज मोदी जी शायद ये स्कीम नहीं लाए होते स्वच्छ भारत का, तो आज जो घर घर में शौचालय की बात करें, चाहे पीएम आवास की बात करें, जो इतनी बड़ी बड़ी उपलब्धियां जो अपने को केंद्र सरकार से जो मिला है, तो उसका भी असर कहीं ना कहीं हमारे क्षेत्र समाज के बीच में रहता है और लोग इसको मानते भी हैं।
हीरा सिंह जी अभी वर्तमान में कांग्रेस के विधायक फुंदेलाल जी हैं तो क्या वो अपनी शासन की योजनाओं को धरातल पे उतार पाए हैं या पब्लिक जनता तक पहुँचाने में सफल हुए हैं?
केवल कांग्रेस के विधायक ने माननीय हमारे क्षेत्र में केवल अपना विकास किया है, पब्लिक के समस्याओं से या कि पब्लिक से कोई ऐसा सरोकार नहीं रहा है कि उनको रूबरू होके कुछ करने का प्रयास किए हों। आप भी पूरे पुष्पराजगढ़ में देख रहे हैं तो जाहिर सी बात देख रहे होंगे तो आपको केवल यात्री प्रतीक्षालय भर दिखता होगा, जो जिसको कांग्रेस के लोग अपना डेवलप मान डेवलपमेंट मानते हैं, जिसको विकास मानते हैं, और उसमें भी ऐसे टीना टप्पड़ लगा दिया जाता है जिसका एक साल बाद कोई उपयोग नहीं रहता है।
हम्म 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 हम्म
मतलब कुल मिला के सरकार के पैसे का दोहन करना, कुल मिला के इसमें कमीशन खोरी की अगर हम बात करें तो केवल उत्तई में कांग्रेस के विधायक और कांग्रेस के लोग केवल वहीं तक सीमित हैं। आज माननीय हमारे विधायक जी भी हैं, आप भी क्षेत्र में घूमते होंगे, देखे होंगे क्या कोई विधायक निधि से कोई ऐसा डेवलपमेंट का काम किया गया हो जो क्षेत्र और समाज के लिए ज़रूरी हो। ऐसा काम देखेंगे आपको तो बहुत, मेरे को लगता है एक भी नहीं मिलेंगे पूरे पुष्पराजगढ़ में। विधायक जी का दस साल का कार्यकाल हो गया है दे लगभग, मतलब तीन चार महीने बाद चुनाव है, तो आप देखे होंगे कि ऐसा कोई बड़ी उपलब्धि नहीं है जो विधायक जी कह सकें कि हमने ये बड़ी बड़े काम क्षेत्र और समाज के लिए किए हैं। इस तरह से है उनका तो केवल एक फंडा है कि यात्री प्रतीक्षालय बनवाओ और फोटो लगवाओ, केवल अपनी मीडियाबाजी और थोड़ा सा प्रचार प्रसार पे सरकार के पैसे का दोहन करने का काम कांग्रेस कर रही है।
आप दावेदारी कर रहे हैं और अगर आपको टिकट मिलता है, आप यहाँ से विजय प्राप्त करते हैं, तो आपकी पुष्पराजगढ़ क्षेत्र के विकास के लिए क्या योजनाएँ हैं?
जैसे माननीय अब दावेदारी की आप बात कर रहे हैं तो दावेदारी तो देखिए अब है ना, हर कोई करता है और हर कोई चाहता भी है। बाकी अपन तो बताए ना, अपन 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 बताए ना, अपन भारतीय जनता पार्टी के समान साकार करता हैं और पार्टी अगर सोचती है, विचार करती है तो जाहिर सी बात है अपन इस क्षेत्र से ज़मीन से जुड़े लोग हैं और ज़मीन की जो समस्याएं हैं वो बहुत अच्छे से पता है।
जैसे आप मान लो टिकट मिला, आप विजयी हुए, उसके बाद की पुष्कर
जिस तरह से आज हमारा इतना बड़ा क्षेत्र है और जो मोदी जी के एक स्किल डेवलपमेंट की जो बात चलता है, स्किल डेवलपमेंट को लेके काफ़ी कुछ चीज़ें काम हुए हैं हमारे क्षेत्र में। जैसे आपको पता होगा कि आईटीआई वगैरह हैं जिनसे आज हमारे क्षेत्र के लोग जुड़ के थोड़ा सा अपने बिजनेस धंधा के क्षेत्र में आगे बढ़ सकें, तो उस तरह से कर भी रहे हैं। तो उसका थोड़ा सा भी अपन चाहते व्यापक पैमाने पे हो, मतलब लोग जब यहाँ से इलेवेंथ ट्वेल्थ पास करें तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसा स्किल का काम पकड़ लें जिससे वो अपनी जीविका बहुत अच्छे से चला सकें, कोई एक बड़ा बिजनेस खड़े कर सकें। और साथ ही अपन चाहते हैं कि एक ऐसा इंडस्ट्रियल एरिया हमारे क्षेत्र में बन जाए कि यहाँ कुछ ऐसे पुष्पराजगढ़ का ही कुछ ऐसा प्रोडक्ट हो जिसको पूरा दुनिया जाने, पूरा देश तक वो चीज़ें जाएँ और जिससे हमारे क्षेत्र में रोज़गार के अवसर और अधिक से अधिक बढ़ सकें, ऐसा मेरा मानना है। और जिस तरह से हमारे पूरा क्षेत्र नेचर से परिपूर्ण है, माँ नर्मदा का उद्गम स्थल यहीं पे है और हमारे अमरकंटक से अपने देश के तीन मतलब जीवनदायिनी बड़ी बड़ी नदियाँ निकली हैं, तो एक ये पर्यटन का भी बहुत अच्छा माध्यम हो सकता है।
हम्म हम्म।
तो हम भी चाहते जैसे यहाँ आप आए भी होंगे तो कई आपको पहाड़ देखने को मिले होंगे जिसको टूरिस्ट के प्लेस के हिसाब से बहुत अच्छे से डेवलप किया जा सकता है।
हम्म हम्म
तो मगर हम लोगों को अगर ऐसा करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ तो जाहिर सी बात है हम इन सब छोटे छोटे चीज़ों पे ध्यान दे के कुछ अच्छा बड़ा करना चाहेंगे जिससे हमारे पूरे देश में पुष्पराजगढ़ का नाम रोशन हो, देश के बाहर पुष्पराजगढ़ का नाम रोशन हो और देश विदेश से लोग यहाँ टूरिस्ट के दृष्टि से यहाँ आएँ, टूरिज्म को, को बढ़ावा मिले और यहाँ के लोग उस उन्हीं माध्यमों से आत्मनिर्भर बने, ऐसा अपन पूरा पूरा प्रयास करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
और शिक्षा के क्षेत्र में अपना पूरा क्षेत्र डेवलप हो, मतलब आगे बढ़े, लोगों को पढ़ के बड़े बड़े अच्छे अच्छे पदों में यहाँ से जाएं और कुछ सरकार की बड़ी बड़ी योजनाओं का लाभ लेके कुछ एक बिजनेस पर्पस पे भी आगे बढ़ पाएँ। ऐसी जो भी सरकार की मंशा है उन मंशा उस अनुसार पूरे क्षेत्र और पूरे समाज का अच्छा विकास हो सके, ऐसा अपना प्रयास रहेगा।
पुष्पराजगढ़ क्षेत्र के लोग मजदूरी पर आधारित हैं, तो इनका पलायन होना किस बात पे निर्भर करता है? क्या यहाँ रोजगार नहीं है या फिर वो बाहर जाके काम करना पसंद कर रहे हैं?
जिस तरह से ये ठीक बात आपने बोला कि एक जो अपनी पुष्पराजगढ़ की जो एक समस्या है, ये जाहिर सी बात है इतना बड़ा क्षेत्र है, लगभग हमारे पुष्पराजगढ़ जनपद की बात करें तो डेढ़ सौ किलोमीटर का जनपद है और एक सौ उन्नीस ग्राम पंचायतें हैं और थोड़ा सा बसाहट भी फैला हुआ है और पहाड़ घाटी इस तरह की चीज़ें हैं हमारे क्षेत्र में। तो जाहिर सी बात है उनको जब नगद में पैसे की ज़रूरत पड़ता तो लगता है कि चलो बाहर जाके कुछ कर लें तो नगद पैसा मिल पाए, क्योंकि इस चीज़ का जाहिर सी बात है अपने क्षेत्र में थोड़ा अभाव तो है और लोग बाग
हम्म हम्म इंडस्ट्रियल क्षेत्र नहीं है।
हाँ इंडस्ट्रियल क्षेत्र ना होने की वजह से, बिरले आबादी के वजह से थोड़ा सा दिक्कत तो है।
कारण बस। हाँ हाँ।
लेकिन अब जिस तरह से अभी अपन ने बताया ना कि स्किल डेवलपमेंट, मतलब उसकी संभावनाएं हमारे क्षेत्र में हाँ ये काफ़ी है जी, इस तरह से करके उसको कवर किया जा सकता है।
हाँ छोटी छोटी योजनाएँ छोटे छोटे उद्योग धंधे।
और थोड़ा सा अब धीरे धीरे आदमी के व्यक्तियों के मन में जागरूकता भी आते जा रहा है। तो सब लोग, जैसे आपको पता होगा कि हमारे पुष्पराजगढ़ का टमाटर पूरे बिलासपुर, पूरे छत्तीसगढ़ में फेमस है।
हम्म हम्म।
कि अगर जब कभी बात आता कि अमरकंटक क्षेत्र की नाशपाती की बात करें, अमरकंटक क्षेत्र की टमाटर की बात करें, वो पूरे छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश में ये लोग यहाँ के टमाटर और नाशपाती की जनचर्चा रहता है। तो उस दिशा में कुछ अच्छा बड़ा व्यापक काम हो पाए, इस दिशा में हम सब लोग चाहेंगे कि कुछ अच्छा हो पाए, तो जिससे काफ़ी पलायन भी रुकेगा और लोग आत्मनिर्भर भी होंगे, ऐसा मेरा मानना है।
हीरा सिंह जी, आप राजनीतिक जीवन में कब से जुड़े हैं? क्या संघ से भी आप जुड़े हुए व्यक्ति हैं?
मूल कहा जाए तो मैं इस क्षेत्र में आने के पहले की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले तो मुझे विद्यार्थी परिषद में जुड़ने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। फिर धीरे से संघ के संपर्क में आके फिर संघ, हाँ, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में काम करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और उससे जुड़ के फिर काफ़ी संघ के वर्गों के माध्यम से, फिर संघ के दायित्वों के माध्यम से ऐसा काम करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ।
उसी के बदौलत फिर मतलब वो तो एक राष्ट्र को लेके काम करने की जो सोच और अवधारणाएं आया, तो कुल मिला के अपने को प्रेरणा वहीं से मिला आगे बढ़ने का।
आगे बढ़ने का प्लेटफॉर्म वहीं से मिला आपको।
हाँ हाँ, क्योंकि लगता ना कि क्षेत्र और समाज के लिए कुछ अच्छा कर पाए तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई माध्यम तो होना चाहिए।
हाँ। चाहिए, होना चाहिए हाँ।
मतलब अपने को संघ से एक जो सेवा भाव की जो प्रेरणा मिला, वो शायद मेरे को लगता है अन्य कहीं जाते या कि अन्य कहीं से तो वो प्रेरणा अपने को नहीं मिल पाता।
हाँ हाँ हाँ। ठीक बात।
तो ये प्रेरणा अपने को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से मिला। फिर लगा कि यार अब समाज के बीच में ही काम करना है और समाज के लिए काम करना है तो कोई ना कोई तो माध्यम होना चाहिए। तो उसके लिए फिर हमने राजनीति को उसका एक माध्यम चुने।
राजनीति।
फिर धीरे से अपने को इधर इस फील्ड में आके भारतीय जनता पार्टी से जुड़ने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और आज उसी में हम काम भी कर रहे हैं।
चलिए हीरा सिंह जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको इंटरव्यू देने का। हमारी शुभकामनाएँ आपके साथ हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद।